नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आशी शगरवाल, आपका अपना बिजनस दोस्त, founder of franchise बतावर.com दोस्तों, आज जो बिजनस आइडिया में आपके लिए लेकर आया हूँ, यह बहुत ही जबर्दस बिजनस आइडिया है और साती साथ, आपको जिस प्राइस में बिजनस मिल रहा है, आप यकीन मानिए कि आपको इस प्राइस में बिजनस दुबारा नहीं मिलेगा दोस्तो, Roman Management Services Private Limited, जो की एक HR Consultancy Company है, जिसका में बिजनस क्या है? थर्ड पार्टी पेरोल पर कमपनीज को मैन पावर प्रोवाइड कराना है दोस्तो, थर्ड पार्टी पेरोल क्या होता है? बहुत सारी कमपनी जो लेबर रखती है, जो employees रखती है, वो सारे contract best पर रखती है और ये contract कौन करता है ये Roman management जैसी third party करती है मतलब कि जो employees कोई company hire कर रही है वो अपने payroll पे ना करकर किसी third party मतलब किसी और company के payroll पर कर रही है और उस third party मतलब Roman जैसी company और एक company के साथ तायाप हो जाता है जैसे कि मैं आपको example लेकर बताता हूँ franchise ही बताओ एक company है ये company employees hire करना चाहती है लेकिन ये चाहती है कि employees का provident fund हमें ना pay करना पड़े ESI की service हमें ना देनी पड़े और बहुत सारी employees related problems आती है वो problems company खुद नहीं लेना चाहती franchise ही बताओ खुद नहीं लेना चाहती तो वो क्या करेगी Roman management जैसे किसी company को hire करेगी और कहेगी कि आप हमें employee hire करके दीजिए और Roman management मेरे भिहाब पर जैसे employees के मुझे requirement होगी वैसे employees hire करेगी और मुझे provide करा देगी और इसके बदले जितनी भी salary होती उस employee की मैं directly Roman को pay करूंगा और Roman employees को pay करेगी बस यहाँ पर मुझे costing थोड़ी सी extra आ जाती है costing extra क्यों आ जाती है क्योंकि जो third parties companies होती है यह अपने service charge लेती है 6%, 7%, 5% जो भी deal होती है इस deal के according एक मुझे salary के अलावा एक commission extra pay करनी पड़ती है Roman management को और वो Roman जैसे company की income होती है यहाँ पर दोस्तों Roman management आपके लिए एक franchise opportunity लेकर आया है business opportunity लेकर आया है कि अगर आप ऐसी किसी company को जानते हैं जो अपने under में employees hire करवाना चाहती है और third party payroll के अंदर करवाना चाहती है तो आप ऐसी companies को Roman management के साथ जोड़ सकते हैं जी यहाँ friends आप बिल्कु ठीक सुन रहे हैं आप ऐसी company को सर्च करिए जो company अपने under employee direct ना रखकर indirect रखना चाहती है या फिर दोस्तों यहाँ पर company कौन कौन सी हो सकती है पहली तो वो बड़ी company जो 30, 40, 50 या 100 employees रखती है दूसरी कुछ वो छोटी company भी हो सकती है जो सिर्फ 10 employee या 12 employee रखती है छोटी company के लिए तो employee manage करना बहुत ही मुश्किल का काम होता है क्योंकि हर बार उन्हें employees को hire करने के लिए एक HR manager बिठाना पड़ेगा जिसकी कि महीने के salary उसे pay करनी पड़ेगी कई बार तो ये salary employee code से भी जादा होती है प्लस में वो employees के training नहीं करा पाएंगे employees को सारी services नहीं दे पाएंगे तो ऐसी सारी services रोमन दे देगी आपको केवल क्या करना है आपको केवल और केवल उनको एक commission देना है तो आप रोमन management के साथ छोटी company को भी hire करा सकते है medium company को भी करा सकते है MSME को करा सकते है आप directly उन companies पर जाएंगे उन company पर जाके बोलेंगे कि रोमन management private limited एक ऐसी company है जो आपके लिए employee hiring का का काम करती है employee hiring के कोई भी charge दी लेती है आपके लिए employee management का का काम करती है उसके लिए जो employee management में होता है sales ने का सिर्फ 6% या 7% चार्ज लेती है तो अगर आप ऐसे 10-15 कंपनी पे जाएंगे तो 2-3-4 कंपनी आप से convert हो जाएंगे आप suppose करिए कि आप as a franchise महीने के सिर्फ 2 कंपनी हायर करवा रहे हैं और एक कंपनी में 20 employees हैं मतलब महीने के 40 employees आपने hire करवा गिये Roman management के साथ अब उनके लिए सारे employees लाने का काम कोन कर रहा है Roman management कर रहा है उनके लिए सारे employee management का काम कोन कर रहा है Roman कर रही है अब यहाँ पर आपको क्या मिलेगा आपके income किस तरीके से होगी यह समझ लेते हैं और फिर उसके बाब बताऊंगा कि क्या बहुत ही जबर्दस्ट offer है आपके लिए यहाँ पर suppose करिए कि एक employee की salary के वल 10,000 रुपे होती है ज़्यादा होती है लेकि मैं सिर्फ एक कम से कम example लेकर चल रहा हूँ 40 employee आपने एक महीने में hire करवा है पांच महीने के बाद आपके 200 employee हो गई पांच महीने में ही या छे महीने में हो गई हो सकता है किसी बार तो एक महीने में ही 200 employee से ज़्यादा contact आपको मिल जाए अब 200 employees हो गए तो 200 employees की अगर 10,000 रुपे salary हो गी है तो friends यह salary हो जाती है 20,000,000 रुपे की अभी 20,000,000 रुपे का business आपने Roman management को करके दे दिया है अब यह company एक बार जब company के साथ अटेच हो गई तो lifetime यह company चलती रहती है क्योंकि जब तक company चलेगी तब तक companies को employees की requirement रहेगी तब तक companies को employee management की requirement रहेगी इसलिए Roman management जिसी company को साथ नहीं चोड़ सकते है अब यहाँ पर आपको जब तक वो company रहेगी अगर आपने उस company को hire करके company को दिया है साथी साथ आपने employees को hire करने में भी help करी है तो आपको 2-3% का एक commission मिलता है हम लोग normally 2% का commission मान लेते हैं तो 20 लाग का 2% 40,000 का महीना आपको तब तक आएगा जब तक वो companies Roman के साथ attach रहेंगी मतब जब तक Roman management उन company को से income अन करती रहेगी तब तक आपको भी एक fixed income आती रहेगी और आपको इसके लिए बाद में कुछ नहीं करना आपने एक बार सिर्फ ऐसी company को attach करवा दिया और उसके बाद आपको हर बार कोई काम नहीं करना है हर बार को जो काम है वो Roman कर रही है आप नहीं कर रहे हो तो आप इस company की franchise ले सकते हैं अब normally इस company की franchise अगर आप देखेंगे मैंने पहले दो वीडियो बनाये थे इस company की franchise लेने के लिए आपको 50,000 रुपीज पे करना पड़ रहा था जी हाँ friends 50,000 रुपे आपको पे करने पड़ रहे थे लेकिन January special offer आपके लिए company लेकर आई है जहाँ पर अगर आप एक company hire करवा देते हैं तो एक company की hiring के साथ आपको सिर्फ 5,000 रुपीज देने पड़ेंगे दोस्तों 5,000 रुपीज में आपको franchise नहीं मिल रही है 5,000 रुपीज में आपको franchise तभी मिलेगी जब आप एक महीने के अंदर ये guarantee करेंगे कि आप एक company hire करवा के दे देंगे मतलब कि आप अपने business का खाता खोल कर आप 5,000 रुपीज सिर्फ देंगे तब भी आपको franchise मिल जाएगी तो ऐसे लोग जो कम पैसे में franchise लेना चाहते हैं जो 50,000 या 1,000,000 रुपे खर्च नहीं करना चाहते हैं वो सिर्फ 5,000 रुपे में भी roman की franchise ले सकते हैं दोस्तों condition क्या है किस तरीके से आपको करना है आपको 5,000 रुपे पै करने है 5,000 रुपे पै करने के बाद आपको training लेनी है समझना है कि आपको hiring किस तरीके से करनी है और उसके बाद अगले एक महीने में आपको कम से कम एक company hire करवा के देनी पड़ेगी अगर आप hire करवा के नहीं दे पाएंगे तो आपको 20,000 रुपे extra और pay करने पड़ेंगे अगर आपने hiring करवा दी तो आपके लिए 20,000 रुपे माफ हो जाएंगे जी हाँ friends ऐसा offer आपको दुबारा नहीं आने वाला ये offer आपके लिए company अगले 11 दिनों के लिए लेकर आई है तो आप अगर इस business के साथ जुबना चाहते हैं इस company के साथ जुबना चाहते हैं और आप placement से related HR से related business सुरू करना चाहते हैं तो ऐसा मौगा आपको दुबारा नहीं मिलेगा आज ही जुड़िये Roman management के साथ और अपनी जिन्गी की एक नई शुरुवात करें ऐसे ही business videos आपको franchise बताओ पर आगे भी लेकर आता रहूँगा अगर आप इस company के बारे में जाता जानना चाहते हैं तो आप description में दिये के link पर click करें या फिर आपको Google form मिल जाएगा वहाँ पर click कर सकते हैं और आप इस business को अपने साथ सुरू कर सकते हैं दोस्तों देखते रही है franchise बताओ और आप इस video को share जरूर करिएगा और आपके मन में कोई भी question है तो आप comment करके मुझे बता सकते हैं मैं हूँ आशी शकरवाल आपका अपना business दोस्त जैहिं जै भारत आपके माँ में कोई जा हे आपके माँ पना अवमाणा region से दितो अपके माँ माँ सो कहा जापके यू है और आपके माँ सो हां जा एमाँ